सांसद जी, आज मस्जिद जामा मस्जिद और हरिहर मंदिर मामले में कोर्ट के आदेश पर सर्वे हो रहा है। आज सुबह जो है वो टीम सर्वे करने पहुँची थी। इस दौरान पथराव हो गया, आगजनी हो गई, बवाल हो गया संभल में।
देखिए बड़ा अफसोस इस बात का है कि वहाँ पे शांति भंग हो गई। सर्वे हो रहा था, पहले भी हुआ था। सर्वे क्यों हो रहा है, पहली बात तो ये मैं मालूम करना चाहता हूँ। जब एक प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट बना हुआ है, क्या अब कोई भी किसी भी धार्मिक स्थल क्या स्टेटस को रहेगा, बदला नहीं जा सकता। भले से वहाँ मंदिर था, मस्जिद थी, गुरुद्वारा था, चर्च था, कुछ भी था। इस तरह की बातें करके क्यों हमारे बीच में, हिंदू मुसलमानों के बीच में एक टेंशन पैदा किया जाता है? ये सर्वे कराना, सर्वे करा के क्या उस मस्जिद को डिमोलिश किया जा सकता है? क्या वहाँ पे मस्जिद को डिमोलिश करके फिर मंदिर बनेगा? जब एक एक्ट पास हो चुका है तो कहीं ना कहीं मुझे इसमें शरारत की बू आती है कि हमारा सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने के लिए ये सब काम किए जा रहे हैं। इसमें कुछ लोग मुसलसल मस्जिदों को टारगेट कर रहे हैं। अब इस तरह से तो तीन हज़ार मस्जिदें टारगेट हैं। ताजमहल भी है, कुतुब मीनार भी है, दिल्ली की जामा मस्जिद भी है। आखिर देश को कहाँ लेके जाना चाहते हैं? प्यार मोहब्बत से हमें जीने नहीं देंगे। हम तो साथ जीते हैं और साथ मरेंगे। लेकिन मेरी सभी लोगों से ये अपील है कि इनके इस बहकावे में आकर संयम ना खोएं। पूरा भरोसा हमें हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के ऊपर है। इंसाफ वहाँ से होगा। मस्जिद मस्जिद रहेगी, मंदिर मंदिर रहेगा। किसी की वो नौइयत को अब चेंज नहीं किया जा सकता।
एक बार सहमति से फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी हो चुकी है, फिर आज आपत्ति क्यों?
देखिए, आज कुछ सुनने में ऐसा आया है कि बहुत जल्द सुबह होने से पहले वहाँ पे सर्वे की टीम पहुँच गई, जैसा मैंने सुना है, और वहाँ के इमाम साहब से थोड़ी सी उन्होंने मिसबिहेव भी करा है। इसकी वजह से लोग तैश में आ गए और ये सब कुछ शुरू हो गया। लोगों को इस बात का भरोसा नहीं है कि सर्वे होने के बाद क्या होगा। बाबरी मस्जिद का भी तो सर्वे हुआ था, एएसआई ने सर्वे करा था और एएसआई की रिपोर्ट है, ऑन रिकॉर्ड है कि एएसआई ने लिखा था कि बाबरी मस्जिद के नीचे किसी भी मंदिर के अवशेष नहीं मिले। जब नहीं मिले थे फिर भी मंदिर बना। तो लोग इसीलिए परेशान हैं कि इंसाफ कहाँ चला गया।
फैसले हो रहे हैं, इंसाफ नहीं हो रहा। एक अनरेस्ट है। और मैं तो यूँ कहूँगा कि अमन की चाबी इंसाफ के पास है। इंसाफ नहीं होगा तो बदअमनी होगी।
वहाँ के एसपी कह रहे हैं नेताओं के चक्कर में आके अपना भविष्य बर्बाद मत करो।
सही कह रहे हैं। सियासत के चक्कर में पड़ के अपनी ज़िंदगी ख़राब ना करें लोग, अपनी जवानी बर्बाद ना करें लोग। अगर छुरी खरबूजे पे गिरे या खरबूजा छुरी पे गिरे, कटना खरबूजे को ही है।